हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं aarti drugs लिमिटेड के बारे में। आज है 22 सितंबर और तकरीबन तीन बजने आए हैं और यहाँ पे अगर हम तेज़ी की बात करें तो तकरीबन दो परसेंट से भी ज़्यादा का तेज़ी के साथ हमें आरती ड्रग्स ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है दोस्तों। और आरती ड्रग्स के ऊपर एक खबर निकल के आई है दोस्तों, बोनस डेट को लेके फाइनली अनाउंसमेंट आ चुका है कंपनी की ओर से। और क्या अनाउंसमेंट आया है बोनस को लेके उसके बारे में हम जानेंगे दोस्तों, और क्या डेट निकल के आई है वो वो भी हम देख लेते हैं। और वैसे भी काफ़ी लोगों की इंक्वायरी थी, काफ़ी लोगों ने कॉमेंट्स में पूछा था aarti drugs का बोनस कब मिलने वाला है, कब डेट फाइनल होगी, उसके बारे में काफ़ी लोगों की इंक्वायरी थी। और जिन लोगों ने होल्ड करके रखा है aarti drugs वो काफ़ी एक्साइटेड हो गए बोनस को लेके। तो दोस्तों हम देख लेते हैं कि क्या खबर निकल के आई है बोनस डेट को लेके। और दोस्तों आज देखा जाए तो मार्केट में आज हमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। वैसे तो हमें कल से मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है और आज यहाँ पे अगर हम देखें तो सेंसेक्स की बात करें तो तकरीबन 400 पॉइंट के आसपास की हमें गिरावट देखने को मिल रही है। और निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो यहाँ पे तकरीबन 120 पॉइंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। और निफ्टी बैंक की बात करें तो तकरीबन 300 पॉइंट से भी ज़्यादा की हमें गिरावट देखने को मिल रही है। और यहाँ पे जो कल भी हमें गिरावट देखने को मिली थी और आज भी गिरावट देखने को मिल रही है। और इसके पीछे क्या रीज़न है वो मैंने आपको जो मैंने जो वीडियो अपलोड्स किए थे उसमें मैंने बताया था दोस्तों, ये जो गिरावट हो रही है पिछले दो दिन से मार्केट में उसके बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोगों को इन्फॉर्म किया हुआ है दोस्तों। अब दोस्तों जो खबर निकल के आई है aarti drugs के ऊपर, उसके ऊपर मैं आपको लेके जाता हूँ। और आज देखा जाए तो aarti drugs अपने आप में काफ़ी मजबूती के साथ हमें ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है दोस्तों। और अब मैं आपको खबर के ऊपर लेके जाता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम बिजनेस स्टैंडर्ड की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो खबर निकल के आई है aarti drugs को बोनस को लेके, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं Aarti drugs gain on fixing record date for bonus issue. तो इसको हम थोड़ा और डिप में देख लेते हैं, तो मैं इस पेज को थोड़ा स्क्रॉल कर लेता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली कंपनी की ओर से अनाउंसमेंट आ चुका है। बोनस डेट को लेके जो अनाउंसमेंट आया है वो जो डेट निकल के आई है वो आप लोगों के सामने है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि एक अक्टूबर 2020 यानी आने वाली फर्स्ट अक्टूबर को ही जिसके भी पास aarti drugs की होल्डिंग होगी उसको थ्री इस टू वन के हिसाब से बोनस मिल जाएगा दोस्तों। और काफ़ी लोग होल्ड करके भी बैठे हैं aarti drugs को, तो उन लोगों को एक अक्टूबर को aarti drugs का जो बोनस जो अनाउंसमेंट किया था aarti drugs ने वो उसके हिसाब से बोनस मिल जाएगा दोस्तों। तो ये अपने आप में काफ़ी बड़ी खबर निकल के आई है aarti drugs के रिलेटेड। और फाइनली काफ़ी लोगों की इंक्वायरी थी, काफ़ी लोग इंतज़ार कर रहे थे, बहुत से लोग एक्साइटेड थे कि कब aarti drugs की ओर से अनाउंसमेंट होगा, कब aarti drugs की ओर से बोनस मिलेगा। तो फाइनली जो शेयर होल्डर्स थे, जो एक्साइटेड थे, उसको थोड़ी राहत की सांस मिलती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है दोस्तों। और फाइनली फर्स्ट अक्टूबर को aarti drugs की ओर से बोनस शेयर्स मिल जाएंगे दोस्तों। तो बहुत ही बढ़िया खबर निकल के आई है और उसके चलते आज हमें aarti drugs में अच्छा खासा तेज़ी भी दोस्तों देखने को मिल रहा था। और दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि आज के कारोबार की डिटेल्स किस तरह की हमें देखने को मिलती है और उसके बाद हम चार्ट के ऊपर जाएंगे और analysis करेंगे कि किस तरह के लेवल्स और target देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें।
तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, हम एनएससी की वेबसाइट के ऊपर आए और यहाँ पे मैंने aarti drugs को सर्च करके रखा हुआ है। और यहाँ पे अगर आज के कारोबार की डिटेल्स की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं अभी हमें दो परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिल रही थी और अभी यहाँ पे ढाई परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिल रहा है। तो ज़बरदस्त तेज़ी के साथ हमें आज ट्रेड करता हुआ aarti drugs देखने को मिल रहा है दोस्तों। और प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो अट्ठाईस सौ रुपये में हमें प्रीवियस क्लोजिंग देखने को मिली थी। और आज ओपनिंग की बात करें तो अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला था, तकरीबन उनतीस सौ पिचासी रुपये का हमें और गैप अप ओपनिंग देखने को मिला था दोस्तों। और हाई की बात करें तो उन्नीस सौ पिचासी रुपये के आसपास हमें हाई देखने को मिला था। जहाँ पे ओपनिंग हुआ था वहीं पे हमें हाई बनाता हुआ देखने को मिला था आज aarti drugs. और लो की बात करें तो अट्ठाईस सौ तिरपन रुपये के आसपास हमें लो बनाता हुआ देखने को मिला है। तो वहाँ से दोस्तों अच्छा खासा रिकवरी भी हमें देखने को मिल चुका है दोस्तों। लो से अच्छा खासा रिकवरी आ चुका है। और डिलीवरेबल परसेंटेज की बात करें तो अभी तकरीबन तीन बज के नौ मिनट हुआ है। और डिलीवरेबल परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन थर्टी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा का डिलीवरेबल परसेंटेज अभी यहाँ पे दिखा रहा है दोस्तों। साढ़े तीन बजे के आसपास हमें यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिल सकता है डिलीवरेबल परसेंटेज में। अब दोस्तों हम चार्ट के ऊपर analysis करते हैं कि किस तरह के लेवल्स और target देखने को मिल सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम zerodha के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए और यहाँ पे मैंने aarti drugs का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है। और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में किस तरह के लेवल्स और target देखने को मिल सकते हैं, रजिस्टेंस सपोर्ट कौन सा लेवल पे हमें देखने को मिल सकता है aarti drugs में। और अभी हम ट्रेडिंग प्राइस की बात करें तो अभी यहाँ पे जो प्राइस चल रहा है aarti drugs का वो तकरीबन अट्ठाईस सौ निन्यानवे रुपये के आसपास aarti drugs ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। और रिसेंटली सपोर्ट की बात करें तो अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास रिसेंटली हमें सपोर्ट देखने को मिल सकता है। और ऊपर के लेवल पर रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो तीन हज़ार बयासी का अच्छा खासा रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है। और पिछले कुछ दिनों से कंटिन्यूसली हमें aarti drugs अट्ठाईस सौ से लेके तीन हज़ार बयासी के अंदर मूवमेंट करता हुआ देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो यहाँ से अगर ऊपर की ओर ब्रेकआउट आता है दोस्तों तो यहाँ पे हमें aarti drugs फिर से एक अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है, साढ़े तीस सौ तेईस तक ट्रेड करता हुआ भी देखने को मिल सकता है, जो कि पिछली बार भी aarti drugs ने तकरीबन साढ़े तीस सौ तेईस का हाई बनाया था दोस्तों। तो यहाँ पे aarti drugs को ऊपर की ओर निकलना है तो तीन हज़ार बयासी का लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा। और नीचे के लेवल के पे की बात करें तो नीचे जो सपोर्ट देखने को मिल रहा है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है अट्ठाईस सौ के आसपास। वो इस अट्ठाईस सौ का सपोर्ट ब्रेक करेगा तो फिर नीचे छब्बीस सौ के आसपास ट्रेड करता हुआ भी देखने को मिल सकता है aarti drugs. और जिस तरह से जो अनाउंसमेंट आई है बोनस रेट को लेकर, उसके चलते हमें कंटिन्यूसली तेज़ी बनता हुआ aarti drugs में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों आप चाहे तो ख़रीदारी कर सकते हैं, आपके रिस्क के हिसाब से आप चाहे तो बोनस ले सकते हैं। आपको होल्डिंग में रखना पड़ेगा aarti drugs को कुछ दिन के लिए, फर्स्ट अगस्त तक आपको होल्डिंग में रखना पड़ेगा aarti drugs को। तो आपको aarti drugs का जो बोनस मिलने वाला है वो भी आप ले सकते हैं दोस्तों। और अगर हम नीचे के लेवल पे सपोर्ट की बात करें तो जो दूसरा सपोर्ट निकल के आ रहा है वो तकरीबन छब्बीस के आसपास सपोर्ट देखने को मिल रहा है और नीचे 2000 तक के सपोर्ट देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो यहाँ तक तो लुढ़कना ये aarti drugs को काफ़ी मुश्किल मुझे लग रहा है, लेकिन छब्बीस सौ तक हमें aarti drugs लुढ़कता हुआ भी देखने को मिल सकता है। अगर ये जो बोनस मिल जाएगा उसके बाद भी हो सकता है कि अच्छा खासा बुकिंग प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो उसके ऊपर भी आप अपनी नज़र बनाए रखें और ख़रीदारी का किसी भी तरह का कोई जल्दबाजी ना करें, और चाहे तो ख़रीदारी आप कर सकते हैं आपके रिस्क के हिसाब से। तो जिस तरह से मैंने जो आपको लेवल्स बताए हैं उन लेवल्स का वॉच आउट कीजिए और आप अपना भी analysis कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए। और अगर दोस्तों aarti drugs में अगर कंटिन्यूसली तेज़ी रहता है तो पोजीशन बनाना अवॉइड कीजिए, और हो सकता है कि फिर हमें प्रॉफिट बुकिंग भी दबा के देखने को मिल जाए और आप कहीं ना कहीं फंस जाओ। तो दोस्तों इसके ऊपर भी आप अपनी नज़र बनाए रखें। और अगर हम टेक्निकल इंडिकेटर्स की बात करें तो मैं यहाँ पे कुछ टेक्निकल इंडिकेटर्स लगा के आपको बताने की कोशिश करता हूँ। आरएसआई का लेवल की बात करें तो आरएसआई का लेवल जो वन डे के टाइम फ्रेम पे जो निकल के आ रहा है वो तकरीबन 57 का आरएसआई का लेवल निकल के आ रहा है। तो बाइंग के लिए तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग आरएसआई का लेवल हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है दोस्तों। और अगर मैं आपको M S C D crossover की बात करूँ तो यहाँ पे जो M S C D crossover देखने को मिल रहा है वो अभी भी नेगेटिव क्रॉसओवर यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे किसी भी तरह का कोई पॉजिटिव सिग्नल आता हुआ मुझे देखने को नहीं मिल रहा है। और अगर मूविंग एवरेज की बात करें तो मूविंग एवरेज जो यहाँ पे निकल के आया है दोस्तों वन डे के टाइम फ्रेम पे मैं यहाँ पे आपको मूविंग एवरेज बताने की कोशिश करता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं aarti drugs कंटिन्यूसली जो है ट्वेंटी डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है उसी को फॉलो करते हुए मूवमेंट करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। और हालांकि आप देखोगे तो रिसेंटली अभी भी हमें aarti drugs ट्वेंटी डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है उसी को ही सपोर्ट लेता हुआ हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो इसके ऊपर भी आप अपनी नज़र बनाए रखें। अगर ये ट्वेंटी वन डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है उसको ब्रेक करेगा तो फिर यहाँ पे जो फिफ्टी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो छब्बीस सौ उनतीस तक हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो हो सकता है वहाँ तक करेक्शन आता तो काफ़ी मुश्किल मुझे लग रहा है, लेकिन कुछ कह नहीं सकते। अगर अगर ये एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेक करता है, इक्कीस दिन का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है उसको ब्रेक करेगा तो फिर आपको फिफ्टी डे का जो मूविंग एवरेज है वहाँ पे लुढ़कता हुआ भी aarti drugs देखने को मिल सकता है। तो इसके ऊपर भी दोस्तों आप अपनी नज़र बनाए रखें। तो जिस तरह से दोस्तों मैंने आपको जो लेवल्स बताए हैं उसके ऊपर आप अपने analysis कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thank you again for watching this video.